हर रोज की तर आज भी मुमब इंडेंस की टिम को लेकर काफे सारे अपडेट बाहर निकल कर आ रहे और सारी अपडेट और सारी न्यूज में आपको इस वीडियो में बताने वालों जोके मुमब इंडेंस की टिम की और से निकल कर आ रही है और दोस्तों इस चैनल पर आपको मुंपेंडेंस से रिलेटेड हर न्यूस मिलती है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन जुरूर प्रेस कर दीजिए चले बात का लेता है पहली बड़ी कबर किया फिर कहले पहली बड़ी न्यूस की चुकर मुंपेंड अनस की टिम ने भी confirm किया है जाएं टिम ट्रेट के जर्ये काफ़ सारे की लाड़ियो का अपने टिम में शामिल करने वाली है और दोस्तों सुत्रों के हवाले से कबर मिल रही है कि मुंप इंडेंस की टिम डेविड मिलर जैसे एक हाट इटर बल्लेबास को भी अपनी टिम में सामिल करना चाती है जहां दोस्तों काफे बड़ा अपडेट बार निकल कर आ रहा है माइकी टिम की और से काफे सारी बड़ी वेबसाइड वो बिदावा कर रहे है कि माइकी टिम डेविड मिलर को अपनी टिम में सामिल करना चाती है और माइकी टिम डेविड मिलर की जगे कैरन पुलाट को गुजरात की टिम में देने वाली है जहां दोस्तों हालागे گुजरात की टीम ने कॉंटेट किया था है मैकी टीम से क्यरान पुलाट की ट्रेट के लिए गुजरात की टीम कारन पुलाट कापनी टीम में शामिल करना चाहती है और उसके बदले में ऐसा हो सकता है कि मुपईंड एंस की टीम आमें डैविड मिलर कापनी टीम में शामिल करती हुए नजर आए जहां दोस्तों यह आने वाली कुछ दिनों के अंदर हमें कापी बड़ा ट्रेड होती हुए दिख सकता है अगर यह ट्रेड होता है तो सबसे पहले आपका हमारे यूटूब चैनल पर पता चलने वाला ही ट्रेड हुआ या पिर नई तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जुरूर प्रेस कर दिजिए अज़ आप हो क्या लगता है मुमब इंडियांस की टिम को डैड मिलार का अपनी टिम में शामिल करना चाहिए या फिर कैनल को लार का अपनी टिम से बार कर देना चाहिए तो आप अपनी राकमेंड बोक्स में कमेंड करका ज़रूर बताना यह लिए बात कर लिए दूसरी बड़ी खबर की आफिर कर लिए दूसरी बड़ी न्यूस की यह बड़ी न्यूस मुमब इंडियांस की टिम के कप्तार रोई शर्मा के तरब से निकल कर आ रहे है दरसल रोई शर्मा आई पैल के सबसे सफल कप्तान है और इस याकप में भी रोई शर्मा के नाम कुछ आईसा रिकॉर्ड रहा है जहां दोस्तों में रिकॉर्ड के बारे में आपको बता जिताओ रोई शर्मा के दरसल रोई शर्मा ने भारत की कप्तानी 5 मुकाबलों में किया इस याकप के अंदर और 5 मुकाबलों में कप्तानी करती है रोई शर्मा ने एक भी मैच नहीं हर वाया है टीम इंडिया को और दोस्तो आज इंडे और पाकिस्तान का मैचो ने वाले और इसमें भी आमें रोई शर्मा तीम इंडिया को जिताती हुए देख सकते हैं तो 100% जो विनिंग परसंटेज रोई शर्मा का वो कायम रहती हुए आमें दिखने वाला है हला कि अभी 100% विनिंग परसंटेज अभी रोई शर्मा के नाम इस्या कप के अंदर तो दरसल इससे पता चलता है कि रोई शर्मा कितने सफल कप्ताय रोई शर्मा का क्या अच्छा परफेंश करते हैं और अमें हाज साँ शाथ साथ बज़े से मुकाबला शोरू हुए दिखने वाला है तो बसे वीडियों इंही तक तिउर एक काफे सारे अप्डेट निकल कर आ रहे तेमों पेंटियां स्कीटिम की होर से तो बसे वीडियों इंही तक तिउर अगर ये वीडियो पशने विड करे कंदे लाइक और चैनल को जड़ reciprocal करे सबस्क्राइब